Hello everyone, this is 100Daychallenge for 100 Tricks and today is day number 58। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ, Optical Isomerism. ठीक है, तो इसके क्वेश्चंस आप कैसे सॉल्व कर सकते हो इजीली, Tricks मैं बताने वाला हूँ यहाँ पे, तो पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। 57 प्लस Tricks मैं अवेलेबल करा चुका हूँ अभी तक मेरे चैनल पे। Chemistry के लिए Neet एंड Jee 100% मैं गारंटी ले सकता हूँ कि वो आपको 90 प्लस मार्क्स दिलाएंगे। तो यहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली उसके बारे में जान सकते हो, और नहीं तो हमारे चैनल पे पूरा एक बार ओवरव्यू ले लीजिए, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
प्रायोरिटी ऑर्डर्स के लिए थोड़ा सा बेसिक हम पहले जान लेते हैं, क्योंकि बेसिक पहले क्लियर होगा तो ही आप आगे जा सकते हो। ये है OH ग्रुप और ये फ्लोरीन, ठीक है। तो प्रायोरिटी ऑर्डर्स की हम बात करते हैं, इनमें से प्रायोरिटी किसको दिया जाएगा। तो सबसे पहले याद रखिए, हम ऐसे काउंट करते हैं, OH को साथ में नहीं काउंट करते हैं, हम लोग मॉलिक्यूल को काउंट करते हैं, एक एटम को काउंट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे O जो है इसका एटॉमिक नंबर क्या है, 8 है, और फ्लोरीन का क्या है, 9 है। तो यहाँ पे जिसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है उसको पहली प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। ऐसे फ्लोरीन एंड क्लोरीन की बात करते हैं तो इसका 17 है और इसका 9 है, तो किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, इसका क्लोरीन का, तो इसको प्रायोरिटी फर्स्ट दी जाएगी। अगर हमको सी एच थ्री दे दिया गया है कंपाउंड में और ओ एच अटैच दिया गया है, तो हमें सिर्फ पहला, पहला एटम देखना है। तो O है, O का एटॉमिक नंबर है 8 और कार्बन का एटॉमिक नंबर है 4, कार्बन का एटॉमिक नंबर है 6, ओके। तो ये अगर हमें देखना है ध्यान से, तो कैसे आप इसको पहचान कैसे सकते हो सारी चीज़ों को, बस यही चीज़ याद रखिएगा कि एटॉमिक नंबर या एटॉमिक मास दोनों चीज़ें आप देख सकते हो, जिसकी ज़्यादा होगी उसको प्रायोरिटी हम फर्स्ट देंगे। देन कुछ रूल्स की बात करते हैं जो बेसिक आप नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में सीख के आते हो, उसके बारे में हम देख लेते हैं थोड़ा सा, फिर क्वेश्चन के ऊपर जाएंगे, वीडियो के एंड में है, पूरा डिटेल में देखिएगा। अगर हम लोग बात करते हैं वर्टिकल डायरेक्शन में, अगर फोर्थ प्रायोरिटी आपका वर्टिकल में है, देखिए ये वर्टिकल डायरेक्शन है, फोर्थ प्रायोरिटी जिसको हम हाइड्रोजन समझ लीजिए यहाँ पे मान रहे हैं, तो अगर वो फोर्थ जो है वर्टिकल डायरेक्शन में है तो क्या होगा, अगर हम लोग क्लॉकवाइज जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, अगर ये क्लॉकवाइज जा रहा है तो उसको हम आर बोलेंगे, अगर ये एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, उल्टा जा रहा है, क्लॉक जैसे नहीं जा रहा है, तो उसको हम एस कॉन्फ़िगरेशन बोलेंगे। अब हाँ, आर एस से ही हम डायस्टीरियोमर एंड ऑल चीज़ें निकालने वाले हैं, तो ये पूरा आपको पता रहना चाहिए। अगर हम लोग बात करते हैं हॉरिजॉन्टल पे, तो फोर्थ ग्रुप अगर आपका हॉरिजॉन्टल पे है, ठीक है, तो अगर क्लॉक में जा रहा तो उसका उल्टा हो जाएगा। पहले यहाँ क्लॉक में जा रहा था तो अगर और वर्टिकल में था तो हम लोग आर ले रहे थे, यहाँ पे आपको उसको एस लेना है और सेम एज इसको आपको आर समझना है। तो ये था बेसिक, पूरा बेसिक। अभी हम लोग बात करते हैं क्वेश्चंस की, ध्यान से देखिएगा, ये आपको क्वेश्चन दिया गया है, एग्जाम्स में पूछा गया था 2017 में, Jee के एग्ज़ाम में पूछा गया था, Chemistry के पेपर में था, ठीक है। तो ये ऐसे Neet में भी क्वेश्चंस आपको मिलते हैं और जैसे कि मैंने सी एस आई आर नेट दिया है और वहाँ पे भी ऐसे क्वेश्चंस आपको ज़रूर मिलेंगे। तो देखिए क्या है आपको, यहाँ पे एक कार्बन है, यहाँ पे दूसरा कार्बन है, ऐसे दो कंपाउंड्स दिए गए हैं, इसका नाम है ए और समझिए इसका नाम है बी। तो प्रायोरिटी ऑर्डर के हिसाब से आप बताना है कि डायस्टेरियोमर है कि ये कौन सा कंपाउंड है, ठीक है। तो कैसे पहचानोगे वो चीज़ मैं बताने वाला हूँ। अगर हम लोग प्रायोरिटी दे देते हैं तो देखिए सबसे ज़्यादा हमें पहले इन चार को देखना है। इन चार को मतलब ये कार्बन को, OH को, इनको और इनको, ठीक है। तो इन चार को देखना है तो सबसे पहले आएगा क्लोरीन, सत्रह होता है, सबको पता है। फर्स्ट प्रायोरिटी इसको दिया हमने, सेकंड ओ को दिया, थर्ड इस कार्बन को देना चाहिए कि इस कार्बन को देना चाहिए, तो सिंपल सी बात है इसके पास ज़्यादा ग्रुप अटैच्ड है उसके बाद, तो थर्ड प्रायोरिटी हम इसको देंगे एंड फोर्थ प्रायोरिटी इस कार्बन को देंगे। अब हमारी साइकिल घुमाना है वन टू थ्री एंड फोर की तरफ, तो ये क्लॉकवाइज जा रही है। और फोर्थ प्रायोरिटी हमारा कहाँ पे आया है, देखिए वर्टिकल में आया है। तो जैसे कि मैंने हमने सीखा वर्टिकल में आपका फोर्थ प्रायोरिटी अगर आता है और क्लॉक में जाता है तो उसको हम कौन सा कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं, आर कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। तो ये कौन सा पहला हो गया आपका कॉन्फ़िगरेशन, आर कॉन्फ़िगरेशन। यही चीज़ अगर मैं बात कर लेता हूँ सेकेंड कार्बन के लिए, ये कार्बन के लिए, तो ध्यान से देखिएगा। प्रायोरिटी अगर हम किसको देंगे, पहला क्लोरीन को देंगे, दूसरा ऑक्सीजन को देंगे, तीसरा किसको, इस कार्बन को देंगे, क्यों, क्योंकि उसके साथ और भी ग्रुप जुड़े हुए हैं तो उसका मास ज़्यादा होगा या एटॉमिक नंबर समझिए ज़्यादा होगा। एंड फोर्थ इसको देंगे, ठीक है। अगर साइकिल अगर हम हमारी घुमाते हैं तो वन टू थ्री एंड फोर ऐसा आएगा। तो ये क्या हो रहा है, क्लॉकवाइज ही जा रहा है, तो इसको भी हम लोग आर ही काउंट करेंगे और फोर्थ ग्रुप हमारा वर्टिकल में ही। यही चीज़ अगर हम कंपाउंड बी के लिए देखने जाते हैं, ध्यान से देखिएगा पूरा एंड तक देखिए। कंपाउंड बी के लिए अगर जाते हैं, यही सेम दो कार्बन है, तो प्रायोरिटी कैसे देखोगे आप, पहला क्लोरीन हो जाएगा, दूसरा ऑक्सीजन होगा, तीसरा ये कार्बन नहीं होना चाहिए, ये कार्बन होगा, ये तो शायद अब आपको समझ में आ चुका होगा क्यों इसके साथ बहुत सारे ग्रुप जुड़ ज्वाइंट है, एंड फोर्थ ये होगा। साइकिल आप घुमाइए वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। कैसे जा रहा है ये देखिए, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, उल्टा घूम रहा है साइकिल, हमारी क्लॉक ऐसी नहीं घूमती। पर फोर्थ ग्रुप हमारा कहाँ पे है, हॉरिजॉन्टल पे है, और जैसे कि हमने बात किया था हॉरिजॉन्टल पे रहेगा फोर्थ ग्रुप तो उल्टा हो जाता है, तो यहाँ पे इसको हम काउंट करेंगे आर। देन अगर इस कार्बन की हम पूरे बात कर लेते हैं तो प्रायोरिटी इसको फर्स्ट दिया जाएगा, सेकंड इस ऑक्सीजन को देंगे हम लोग, थर्ड किसको देंगे, इस पूरे कार्बन वाले ग्रुप को देंगे, एंड फोर्थ प्रायोरिटी हम इसको देंगे। अगर हम लोग साइकिल घुमाते हैं तो वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। तो ये भी क्या हो रहा है आपका एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है। फोर्थ ग्रुप कहाँ पे है, ये क्लॉकवाइज नहीं जा रहा है, हाँ क्लॉकवाइज जा रहा है, yes it's a clockwise. And fourth group आपका कहाँ पे है, वर्टिकल में। जैसे कि हमने बात किया क्लॉकवाइज जाता है और वर्टिकल में रहता है तो उसको हम क्या काउंट करते हैं, आर। तो ये कॉन्फ़िगरेशन आप निकाल लिए। अभी 2017 का क्वेश्चन था, उसके बाद पूछा गया था, आपको चार ऑप्शंस मिले थे कि ये क्या है, डायस्टेरियोमर है, मीजोमर है, आइडेंटिकल कंपाउंड है एंड ऑल।
तो यहाँ पे ट्रिक चालू होती है। अगर आपको कंपाउंड ए और बी दोनों सेम मिले, जैसे कि कॉन्फ़िगरेशन देखिए आर आर मिला, आर आर मिला दोनों का, तो इसको हम बोलते हैं आइडेंटिकल कंपाउंड, सेम है, ठीक है। अगर ऐसा मिले आर आर एक का मिले ए वाले का, और अगर मैं बी की बात करूँ तो एस एस मिले पूरा उल्टा, तो हम उसको बोलते हैं Enantiomers, ठीक है, इसको Enantiomers बोला जाता है, यही ट्रिक है इसका। और अगर मैं बात करता हूँ Diastereomers का, तो अगर देखिए ये आर आर पूरा होना चाहिए और दूसरा एक आर है और एक एस है, तो यहाँ पे आप देखिए आर आर सेम हो जा रहा है और दूसरा सेम नहीं हो रहा है, एक चेंज दिखेगा आपको, तो इसको हम बोलते हैं Diastereomers, ठीक है। That was the trick.
You can follow us on Telegram, यही नाम से चैनल है, ठीक है। तो आप वहाँ डायरेक्टली सर्च करके get a reaction ज्वाइन हो सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन हो जाइए। Hand written note, daily question papers, flash card and बहुत सारी चीज़ें जो भी अपडेट आती रहती है मैं आपको वहाँ पे देता रहता हूँ। आप मुझे INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हो, इसी नाम से आईडी है वहाँ पे, तो हमें फॉलो कर दीजिए। Thank you, thank you so much.